नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उन्नीस दिसंबर से Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र उन्नीस दिसंबर से शुरू होगा, जो तेईस दिसंबर तक चलेगा। इस सत्र में पहले दिन शपथ ग्रहण या शोक प्रकाश रखा जाना है। इसके अलावा राज्यपाल द्वारा प्रख्यापित अध्यादेशों की प्रमाणित प्रति सदन के पटल पर रखी जाएगी। दूसरे दिन 20 दिसंबर को प्रश्नकाल होगा। इसके अलावा वित्तीय वर्ष 2022-23 के द्वितीय अनुपूरक व्यय विवरणी सरकार की ओर से सदन में लाई जाएगी। बता दें, इक्कीस दिसंबर को दूसरे अनुपूरक व्यय विवरणी पर सदन में वाद विवाद के बाद सामान्य मतदान होगी। 22 दिसंबर को प्रश्नकाल के अलावा राजकीय विधेयक और अन्य राजकीय कार्य सदन में होंगे। वहीं 23 दिसंबर को भी 22 दिसंबर की तरह सत्र का संचालन होगा। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सदन शांतिपूर्ण चलाने की अपील करते हुए कहा है कि समय का सदुपयोग हो, इसका प्रयास हर सदस्य को होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि सदन में विधेयक कौन कौन से आएंगे अभी तय नहीं हुआ है। इधर विपक्षी दल बीजेपी ने सरकार को शीतकालीन सत्र के दौरान सदन में घेरने की पूरी तैयारी कर रखी है। Jharkhand में पिछले कुछ दिनों से लोगों को ठंड से राहत मिल रही थी, लेकिन गुरुवार की शाम से फिर Ranchi सहित Jharkhand में ठंड बढ़ गई है। Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले चार से पाँच दिनों तक आसमान साफ रहेगा, जिससे न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज किया जाएगा। इससे शाम होते लोगों को अधिक ठंड महसूस होगा। बता दें, पिछले 24 घंटे में अधिकतम तापमान चाईबासा का रिकॉर्ड किया गया, जहां सामान्य से 7.9 डिग्री सेल्सियस अधिक था। वहीं न्यूनतम तापमान रामगढ़ में रिकॉर्ड किया गया, जहां 11.4 डिग्री सेल्सियस था। इसके साथ ही Ranchi का अधिकतम तापमान 28.2 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 14.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। खतियान बिल का विरोध करने वाले को गांव में न बैठने दे, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार को गोड्डा के मेला मैदान में आयोजित खतियानी जोहार यात्रा के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए उनके प्रति कृतज्ञता प्रकट की। अपने संबोधन में Cm Hemant ने 40 साल के संघर्ष के बाद राज्य मिला है। 40 साल तक शोषित रहे गरीब मजदूर और अल्पसंख्यक के साथ अन्याय करने वाली सरकार को उखाड़ फेंकने के साथ उनके वाजिब हक दिलाने का काम किया हूँ। हमने 1932 खतियानी का अधिकार यहाँ के मूलवासियों और आदिवासियों को दिया है। यह सब उनके सहयोग से ही पूरा हुआ है। इस बात की कृतज्ञता जताने के लिए गोड्डा में हूँ। सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार राज्य में वन अधिकार कानून को संशोधन करने का काम कर रही है। संशोधन से आदिवासी मूलवासियों का अधिकार समाप्त हो जाएगा, उनके अस्तित्व पर प्रभाव पड़ेगा। Cm Hemant ने कहा है कि खतियानी बिल का विरोध करने वालों को गांव में बैठने न दे। राज्य के लोगों ने अपने हक एवं अधिकार के लिए संघर्ष किया है। राज्य बनने के बाद भी शोषण करने वाले सत्ता में रहकर राज्य को दीमक की तरह चाटने का काम किया है।
शिक्षा मंत्री को मिली धमकी, 1932 खतियान पर बात की तो जाएगी जान। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को जान से मारने की धमकी दी गई है। उनके बोकारो स्थित आवास पर बुधवार को स्पीड पोस्ट से एक पत्र भेजा गया, जिसमें उन्हें धमकी दी गई है। पत्र भेजने वाले व्यक्ति ने इंटर व डिग्री कॉलेज का अनुदान बढ़ाने एवं 1932 के खतियान संबंधी बात नहीं करने की धमकी दी है। पत्र में कहा गया है कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश के लोग कॉलेजों में काम करते हैं, कॉलेजों का अनुदान बढ़ाया जाए। पत्र में राज्य के कुछ डिग्री कॉलेजों का नाम नहीं लिया गया है। बता दें, पत्र में शिबू सोरेन व Cm Hemant सोरेन के नाम का भी उल्लेख किया गया है। पत्र लिखने वाले ने मुख्यमंत्री व शिक्षा मंत्री मुर्दाबाद लिखा है। शिक्षा मंत्री के आवास पर यह पत्र पिछले दो दिनों से आ रहा है। तीन पन्नों का यह पत्र अलग अलग दिन आया है। गढ़वा के तेरह पारा टीचर्स पर कार्रवाई शुरू। गढ़वा जिले में सेवारत तेरह पारा टीचर्स को कार्य मुक्त करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। राज्य सहित गढ़वा जिले के पारा शिक्षकों को पाँच दिसंबर 2022 तक अपने सर्टिफिकेट जमा कराकर उसका सत्यापन कराने की अंतिम तिथि दी गई थी, लेकिन इस अवधि में भी जिले के तेरह पारा शिक्षकों ने अपने सर्टिफिकेट जमा नहीं कराए। इसके कारण उनको कार्यमुक्त करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। मालूम हो कि गढ़वा जिले में तैंतीस सौ सात पारा शिक्षक सेवारत हैं। इनमें से चौवालीस पारा शिक्षकों ने पाँच दिसंबर 2022 को मिलने वाली अंतिम तिथि के पहले तक अपने सर्टिफिकेट जमा नहीं किए थे। Jharkhand को पेंशन स्कीम के अठारह हजार करोड़ नहीं मिल पाएंगे वापस, केंद्र सरकार। केंद्र ने न्यू पेंशन स्कीम फंड में Jharkhand सहित तीन राज्यों की जमा राशि लौटाने से इनकार कर दिया है। Jharkhand सरकार ने विगत सितंबर महीने में राज्य कर्मियों के लिए ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने का नोटिफिकेशन जारी किया था और इसकी सूचना पेंशन फंड रेगुलेटरी एवं डेवलपमेंट अथॉरिटी को दी थी। अब पीएफआरडीए में एनपीएस के तहत Jharkhand सरकार ने अपने कर्मियों के अंशदान के तौर पर लगभग अठारह हजार करोड़ रुपए जमा कराए थे। अब जबकि राज्य सरकार ओल्ड पेंशन स्कीम लेकर आई है तो इसके लिए वह केंद्र के पास जमा पैसे वापस चाहती है। Jharkhand के अलावा छत्तीसगढ़ और राजस्थान की सरकारें भी केंद्र से पेंशन अंशदान की डिपॉजिट वापस मांग रखी है, लेकिन पीएफआरडीए ने साफ कर दिया है कि एनपीएस के नियमों और शर्तों के अनुसार राशि की वापसी का प्रावधान नहीं है। जेएसएससी नियुक्ति में दसवीं बारहवीं पास अनिवार्यता मामले में शुक्रवार को फैसला। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली परीक्षा में Jharkhand से ही दसवीं और बारहवीं पास की अनिवार्यता को समाप्त करने के लिए प्रार्थी रमेश हांसदा द्वारा दायर याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट से अहम फैसला शुक्रवार को आ सकता है। अदालत में फैसला सुनाने के लिए याचिका को सूचीबद्ध किया गया है। पूर्व में सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता परमजीत पटालिया ने याचिका की सुनवाई पर ही प्रश्न उठाया, जिस पर प्रार्थी की ओर से पूर्व महाधिवक्ता अजीत कुमार ने विरोध किया। अदालत ने सभी पक्षों की दलील को सुनने के बाद सुनवाई की सभी प्रक्रिया पूर्ण करते हुए फैसला सुरक्षित रख लिया था।
Jharkhand में किसानों से धान खरीद शुरू, मंत्री रामेश्वर उरांव ने ऑनलाइन की शुरुआत। राज्य सरकार ने इस वर्ष धान की पैदावार कम होने के बावजूद भी धान अधिप्राप्ति का लक्ष्य पिछले वर्ष की तरह आठ लाख मैट्रिक टन रखी है। पंद्रह दिसंबर से Jharkhand में धान खरीद की शुरुआत हुई है। Jharkhand सरकार के खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने धान क्रय अधिप्राप्ति योजना की शुरुआत ऑनलाइन माध्यम से की। इस दौरान Ranchi सहित राज्य के विभिन्न जिलों से ऑनलाइन जिला आपूर्ति पदाधिकारी जुड़े हुए थे। Jharkhand में दहेज के लिए हर साल मार दी जाती है 250 बेटियाँ। दहेज लेना और देना दोनों ही कानूनी अपराध है। दहेज प्रथा के खिलाफ कड़े कानून भी हैं, लेकिन इसके बावजूद देश में हर साल पंद्रह हज़ार मामले सिर्फ दहेज को लेकर थाने में रिपोर्ट किए जाते हैं, जबकि सिर्फ दहेज के लिए हर वर्ष छः हज़ार से ज़्यादा बेटियों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। बता दें, पिछले पाँच वर्षों में पैंतीस हज़ार बेटियों को दहेज की वजह से मौत के घाट उतार दी गई। Jharkhand में हर वर्ष औसतन 250 बेटियाँ दहेज की वजह से मौत के घाट उतार दी जाती है। Jharkhand में 2017 से लेकर 2022 अक्टूबर महीने तक 1425 बेटियों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। दहेज हत्या को लेकर Jharkhand की स्थिति भी कम भयावह नहीं है। Jharkhand में जूठे बर्तन धोने को मजबूर हैं राज्य स्तरीय खिलाड़ी। Jharkhand की ब्यूरोक्रेसी Cm Hemant सोरेन के सपनों पर पानी फेरने पर तुली हुई है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि एक तरफ मुख्यमंत्री Jharkhand खेल नीति 2022 बनाकर खिलाड़ियों को सशक्त बनाना चाह रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ यहाँ की ब्यूरोक्रेसी सिर्फ लीपापोती में जुटी हुई है। इस सवाल को समझने के लिए आपको Ranchi के खेल गाँव में राज्य स्तरीय खेलो Jharkhand कार्यक्रम को देखना होगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की तरफ से दो फेज में राज्य स्तरीय खेलो Jharkhand का आयोजन किया जा रहा है। खेल गाँव में पूरे राज्य के अलग अलग जिलों के 2000 से ज़्यादा छात्र छात्राएँ प्रतियोगिता में भाग लेने पहुँचे हैं। 15 दिसंबर को पहले फेज का शुभारंभ शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने किया है। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामले में तीन महीने के अंदर नियुक्ति पूरी करे। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अहम फैसला सुनाते हुए राज्य सरकार को तीन महीने के भीतर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का आदेश दिया है। गुरुवार को लगातार दूसरे दिन जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस सी टी रवि कुमार की अदालत में इस मामले की सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने पूर्व में हो चुकी नियुक्ति को सुरक्षित मानते हुए सरकार को इस केस में याचिका दाखिल करने वाले पेटिशनर को भी नियुक्त करने का आदेश दिया। इसके अलावे शेष बचे पदों के लिए इस परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों का स्टेट लेवल मेरिट लिस्ट तैयार कर नियुक्ति करने को कहा है। Jharkhand में बिजली आपूर्ति में सुधार, मिलने लगी अतिरिक्त बिजली। राज्य में गुरुवार से बिजली आपूर्ति में काफ़ी हद तक सुधार देखने को मिला है। Jharkhand बिजली वितरण निगम ने डीवीसी का बकाया एक दिन पहले ही चुका दिया है। इसके साथ ही पिछले एक महीने से पावर एक्सचेंज से बिजली खरीद पर लगी रोक भी हटा दी गई है। ऐसे में जेबीवीएनएल ने व्यस्त समय के दौरान अतिरिक्त बिजली की खरीद शुरू कर दी है। इससे राजधानी Ranchi की आपूर्ति में काफ़ी सुधार देखा गया।
हालांकि राज्य के अन्य हिस्सों में एक से दो घंटे तक की लोड शेडिंग की नौबत बन जा रही है। बता दें, जेबीवीएनएल पर करीब 204 करोड़ रुपए बकाया रहने के कारण एक्सचेंज से बिजली खरीद पर रोक लगा दी गई थी। शिक्षा मंत्री को धमकी देने के मामले में Ranchi में केस। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को जान से मारने की धमकी देने के मामले में Ranchi के डोरंडा थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। मंत्री के आप्त सचिव सुधीर महतो की ओर से दर्ज की गई प्राथमिकी में कहा गया है कि मंत्री के डोरंडा थाना क्षेत्र स्थित आवासीय कार्यालय में स्पीड पोस्ट से धमकी भरा पत्र भेजा गया। जानकारी के अनुसार यह पत्र हजारीबाग से भेजा गया है। पत्र में कहा गया है कि हम लोग यूपी, बिहार और एमपी के रहने वाले हैं और राज्य के विभिन्न जिलों में शिक्षक के पद पर तैनात हैं। ऐसे में हमारा मानदेय दोगुना किया जाए और 1932 के खतियान को बंद कर दिया जाए। हम लोग आदिवासी मूलवासी को पसंद नहीं करते। Jharkhand में सुखाड़ राहत के लिए साढ़े सत्रह लाख किसानों ने किया आवेदन। राज्य में सुखाड़ से प्रभावित किसानों को राहत देने के लिए मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना पर प्रभावित किसानों के आवेदन प्राप्त किए जा रहे हैं। कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि जब तक सुखाड़ से प्रभावित राज्य के अंतिम किसान को राहत योजना का लाभ नहीं मिल जाता, तब तक मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना पोर्टल पर किसानों का निबंधन जारी रहेगा। मंत्री ने कहा है कि मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना के तहत अब तक राज्य में सत्रह लाख पचास हज़ार आठ सौ चौदह लाभुकों ने रजिस्ट्रेशन कराया। इनमें से नौ लाख तेरह हज़ार चार सौ दस ऐसे किसान हैं जिन्होंने अब तक बुआई नहीं की है। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कल से। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय और Jharkhand अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल के संयुक्त तत्वावधान में मोराबादी स्थित विश्वविद्यालय परिसर में 17 और 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन हो रहा है। महोत्सव का उद्घाटन 17 दिसंबर को यूनिवर्सिटी ऑडिटोरियम में सुबह साढ़े ग्यारह बजे पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग के मंत्री हफीजुल हसन करेंगे। Jharkhand में शराब माफियाओं की गिरफ्तारी को विशेष टीम। Jharkhand के शराब माफियाओं की गिरफ्तारी को पुलिस की विशेष टीम बनाई गई है। नवगछिया सहित विभिन्न जिलों में दर्ज शराब कांडों के उन अभियुक्तों की गिरफ्तारी और जांच में सहयोग करने के लिए पुलिस मुख्यालय में मद्य निषेध विभाग की टीम बनाई गई है। डीएसपी सिद्धू शेखर सिंह के नेतृत्व में टीम बनाई गई है, जिसमें एसआई रितेश कुमार और एसआई मोहम्मद इरशाद को शामिल किया गया है। यह टीम जिलों की पुलिस को कांड के अनुसंधान और Jharkhand जाकर शराब माफियाओं की गिरफ्तारी में मदद करेगी। सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण करने दमोह पहुंचे Jharkhand के राज्यपाल। सागर नाका ओवरब्रिज के समीप सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का अनावरण करने के लिए Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस गुरुवार को दमोह पहुंचे। उनके साथ केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल भी मौजूद रहे। इस मौके पर राज्यपाल ने पटेल समाज के लोगों को संबोधित किया और प्रतिमा का अनावरण के संबंध में अपनी बात कही।
इसके अलावा केंद्रीय मंत्री श्री पटेल ने भी अपने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम में जिले की चारों विधानसभा के विधायकों के अलावा अन्य जनप्रतिनिधि भी मौजूद रही। बता दें, राज्यपाल रमेश बैस ने पटेल समाज के लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल ने फोन किया और कहा कि दमोह के हमारे समाज के लोगों ने सरदार पटेल की प्रतिमा स्थापित की है, जिसका अनावरण करने आपको आना है। मैंने कहा जैसे भी होगा मैं जरूर आऊँगा। खतियानी जोहार में भीड़ देख आत्मविश्वास से लबरेज दिखे मुख्यमंत्री। Cm Hemant सोरेन गुरुवार को खतियानी जोहार यात्रा के दौरान मंच पर आत्मविश्वास से लबरेज दिखे। Cm Hemant सोरेन की अगुवाई में महागठबंधन में शामिल नेताओं की ओर से जिस तरह से अपनी समन्वय के साथ जनसभा में एकता दिखाई गई, इसका संदेश दूर तक गया। यह भाजपा के लिए भी संदेश है कि आने वाले दिनों में राज्य की राजनीति में झामुमो, कांग्रेस और राजद की तिकड़ी नया गुल खिला सकती है। हेलीपैड से लेकर मेला मैदान तक झामुमो, कांग्रेस और राजद समर्थकों की भीड़ बता रही थी कि हेमंत सोरेन उनके सर्वमान्य नेता हो गए हैं। Cm Hemant गोड्डा में आदिवासी हॉस्टल और मॉडल स्कूल देख नाराज। खतियानी जोहार यात्रा में शिरकत करने पहुँचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जिला स्कूल, आदिवासी हॉस्टल एवं मॉडल स्कूल के पुनर्निर्माण कार्य का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान कार्यों में कमी को देख सीएम ने अधिकारियों को जीर्णोद्धार एवं पुनर्निर्माण कार्य में गुणवत्ता का पूरा ख्याल रखने का निर्देश दिया। साथ ही अधिकारियों को सख्त हिदायत दी है कि कल्याण विभाग द्वारा बन रहे आदिवासी हॉस्टल के पुनर्निर्माण के कार्य में खाना आपूर्ति न हो। उन्होंने हॉस्टल के मरम्मत कार्य के दौरान यहां के बच्चे के रहने के लिए वैकल्पिक व्यवस्था कराने का भी निर्देश दिया। Jharkhand में एक साथ बड़े पैमाने पर आईएएस अधिकारियों का तबादला। Jharkhand में फिर से एक बार बड़े पैमाने पर आईएएस अधिकारियों का तबादला हुआ है। तबादले की सूचना जारी कर दी गई है। राज्य के कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग के द्वारा जारी सूचना में 18 आईएएस अधिकारियों के नाम शामिल हैं। इनमें से कई अधिकारियों के विभाग में तबादला किया गया है, जबकि कई अधिकारियों को अपने विभाग के अलावा दूसरे विभाग की अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई है। पिछले कुछ दिनों से आईएएस अधिकारियों के तबादले को लेकर चर्चा भी चल रही थी। नक्सली सरेंडर करे वरना मारे जाएँगे। नक्सलियों के सफाया को लेकर Jharkhand पुलिस के साथ साथ राष्ट्रीय एजेंसी एएनआई भी जुट चुकी है। लोहरदगा जिले के नक्सल प्रभावित सेरेदांग थाना क्षेत्र के सनई, जुड़नी, चपाल, हेसांग और आसपास के दर्जनों ग्रामीणों से नक्सल गतिविधियों को लेकर सेरेदांग थाना और सेन्हा थाना बुलाकर एनआईए में प्रतिनियुक्त एसआई दिक्कू सोरेन द्वारा पूछताछ की गई। बता दें कि ग्रामीणों को एएनआई की ओर से नोटिस भेजा गया था, जिसके आधार पर यहां पूछताछ की गई है। वहीं Ranchi जोन के आईजी पंकज कंबोज ने नक्सलियों को संदेश देते हुए कहा है कि Jharkhand सरकार की सरेंडर पॉलिसी का लाभ उठाकर सरेंडर करें, नहीं तो पुलिस की कार्रवाई में मारे जाएँगे। कंबोज ने नक्सलियों से कहा है कि सरेंडर करके बाकी का जीवन परिवार के साथ बिताएँ।
फोटोग्राफी या वीडियो बनाने का शौक रखते हैं तो जीत सकते हैं संतावन लाख रुपए का पुरस्कार। फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी का शौक रखने वालों के लिए सुनहरा अवसर है। बता दें, कैमरे के लेंस और अपने विजन के जरिए दिखाए Jharkhand की परंपरा, कला, संस्कृति, प्राकृतिक सौंदर्य, धार्मिक स्थल, नृत्य एवं अन्य गतिविधियां और जीते संतावन लाख रुपए तक का पुरस्कार। 15 दिसंबर से 15 जनवरी तक आयोजित इस प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त करने वालों को एक लाख रुपए, द्वितीय स्थान प्राप्त करने वालों को पचहत्तर हज़ार एवं तृतीय स्थान प्राप्त करने वालों को पचास हज़ार रुपये पुरस्कार दिए जाएंगे। प्रत्येक श्रेणी में बीस हज़ार रुपये के समेकित पुरस्कार भी शामिल है। वहीं विजेताओं का चयन उनके सोशल मीडिया पोस्ट पर व्यूज व लाइक के आधार पर किया जाएगा। राज्यपाल रमेश बैस ने Cm Hemant को लिखा पत्र। राज्यपाल रमेश बैस ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है। सीएम से कहा है कि Ranchi मेन रोड हिंसा व त्रिकुट पहाड़ी रोपवे हादसे की जांच पूरी कर दोषियों पर कार्रवाई की जाए। राज्यपाल ने लिखा है कि यह आश्चर्यजनक है कि राज्य में हुई ऐसी संवेदनशील घटनाओं की राज्य सरकार की ओर से कोई मॉनिटरिंग नहीं की गई। राज्यपाल ने मुख्यमंत्री को इस विशेष घटनाओं की तरफ ध्यान आकृष्ट कराते हुए कहा है कि 10 अप्रैल 2022 को देवघर जिला के त्रिकुट पहाड़ी पर रोपवे दुर्घटना हुई थी। इस दुर्घटना की जांच के लिए राज्य सरकार द्वारा 19 अप्रैल 2022 को एक समिति गठन भी की गई थी। समिति को दो माह में जांच रिपोर्ट जमा करना था। केंद्रीय कोयला मंत्री से मिले संजय सेठ। Ranchi के सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय कोयला एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी से मुलाकात की। इस दौरान सांसद ने खलारी के राय शिशु मंदिर विद्यालय से डकरा चौक तक सड़क निर्माण की स्वीकृति देने के लिए आभार जताया। इस दौरान खलारी में बंद पड़े केंद्रीय विद्यालय का संचालन फिर से कराने का आग्रह केंद्रीय मंत्री से किया। सांसद श्री सेठ ने उनसे आग्रह किया है कि कोयला खनन प्रभावित क्षेत्र है, जहां बड़ी संख्या में इस व्यवसाय से जुड़े लोग रहते हैं। बच्चों के पठन पाठन के लिए क्षेत्र में कोई अच्छा विद्यालय भी नहीं है। ऐसे में इस केंद्रीय विद्यालय का संचालन काफ़ी जरूरी है। खेलो Jharkhand प्रतियोगिता का पहला चरण 15 से 17 दिसंबर तक। राज्य स्तरीय खेलो Jharkhand प्रतियोगिता 15 दिसंबर से शुरू हो गई। प्रतियोगिता दो चरण में होगी। प्रथम चरण की प्रतियोगिता 15 से 17 दिसंबर तक, वहीं दूसरे चरण की प्रतियोगिता 19 से 21 दिसंबर तक होगी। बता दें, प्रथम चरण की प्रतियोगिता में एथलीट, कराटे, हॉकी, कुश्ती का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता खेल गांव स्थित अलग अलग स्टेडियम में होगी। प्रतियोगिता का उद्घाटन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने किया। इसमें राज्य भर के छब्बीस सौ प्रतिभागी भाग लेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.